नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, सोलर इंडस्ट्रीज इंडिया लिमिटेड की सहायक कंपनी इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड ने CRPF को तेरह दशमलव नौ आठ तीन करोड़ रुपए में मल्टी मोड हैंड ग्रेनेड की तीस हजार यूनिटों की आपूर्ति करने का अनुबंध हासिल कर लिया है, जिसके तहत प्रति ग्रेनेड की जो कीमत है वो चार हजार छह सौ इकसठ रुपए हुई। लेकिन दूसरी तरफ म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड ने जो बोली पेशकश की थी वो, वो पंद्रह दशमलव पाँच चार सात करोड़ रुपए की थी। बता दें कि ये जो ग्रेनेड है वो एक वर्सेटाइल ग्रेनेड माना जाता है, जिसका इस्तेमाल आक्रामक और रक्षात्मक दोनों उपयोगों के लिए किया जा सकता है। और इसकी विशेषता यह है कि फेंकने से पहले जो खंडित यानी कि फ्रेगमेंटेड स्लीव है यानी कि आस्तीन है, उसे हटाकर या जोड़कर मोड के बीच आसानी से स्विच किया जा सकता है। इसके दो मॉड्यूल शामिल हैं, एक फ्यूज और एक मेन बॉडी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने एक और मील का पत्थर हासिल किया है, जब उन्होंने Belgian T S H D Bonny River का सफलतापूर्वक इसकी मरम्मत की। बता दें कि इस जहाज की कुल लंबाई एक सौ अट्ठावन मीटर और चौड़ाई तीस मीटर के आसपास है और इसका पंद्रह हजार क्यूबिक मीटर का हापर वॉल्यूम है। खास बात यह रही कि ये अपनी तरह के का पहला ऐसा जहाज है जो, जो कि सटीक नेविगेशन के लिए उन्नत यानी कि एडवांस मैनुअलिटी फीचर से लैस है और इसीलिए इसके मरम्मत के लिए सुरक्षा प्रोटोकॉलों का सख्त पालन किया गया, जिसके बाद इसकी मरम्मत की गई और वो भी बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से, जिसके बाद इस जहाज के मालिक ने हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की सराहना की। दरअसल ये बात इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि भारत अब ऐसा करके अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अपनी मजबूत उपस्थिति स्थापित कर रहा है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत के द्वारा विकसित किया गया Netra airborne early warning and control system यानी कि अवाक्स को अब दक्षिणी अमेरिकी देशों और इंडोनेशिया से इसे खरीदने को लेकर बातचीत शुरू हुई है। दरअसल डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए इस प्लेटफॉर्म की क्षमताओं को देखकर कई देश इसको खरीदने की रुचि व्यक्त कर रहे हैं। भारतीय वायुसेना पहले से ही तीन अवाक्स मार्क वन विमानों का इस्तेमाल करती है और ये प्लेटफॉर्म महत्वपूर्ण हवाई निगरानी और कमांड एंड कंट्रोल का काम करते हैं, जो कि भारतीय हवाई क्षमताओं को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाते हैं। आपको मैं बता दूं कि भारतीय वायुसेना अब छह और नेत्र अवाक्स मार्क वन ए की खरीद पर काम कर रही है, जो कि मौजूदा मार्क वन वेरिएंट से काफी एडवांस होगा। और इसके अलावा Airbus A three two zero platform पर आधारित छह और नेत्र मार्क टू अवाक्स हासिल करने की योजना पर भी काम चल रहा है। दोस्तों, इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि नेत्र अवाक्स का निर्यात होना भारत के रक्षा उद्योग में महत्वपूर्ण मील का पत्थर होगा। और एक बार ये बात बन जाती है और सफलतापूर्वक इनको डिलीवर कर दिया जाता है तो इससे न केवल साझेदार देशों को रणनीतिक लाभ मिलेगा, बल्कि एडवांस सैन्य टेक्नोलॉजी के विकास और निर्यात में भारत की शक्ति भी मान्य हो जाएगी।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। हाल ही में मैंने आपको डिफेंस अपडेट में जानकारी दी थी, मैंने बताया था कि चाइना ने अब Z-21 हेलीकॉप्टर का अनावरण किया है और ये काफ़ी हद तक अपाचे की तरह दिखता है। लेकिन अब इसे लेकर एक और बड़ी खबर ये आई है कि ये हेलीकॉप्टर दोस्तों बेहद घातक होने वाला है, क्योंकि चाइना इस हेलीकॉप्टर को भविष्य के सैन्य अभियानों के लिए इस्तेमाल करेगा। इसीलिए जो डिफेंस एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि ये जो हैवी ड्यूटी हेलीकॉप्टर है पीपल लिबरेशन आर्मी का, वो उनके लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है, खासकर कि ताइवान और भारत से जुड़े संघर्षों को अगर देखा जाए। ऑस्ट्रेलिया के डिफेंस एक्सपर्ट्स की तरफ से कहा जा रहा है कि Z-21 एक बेहद घातक हेलीकॉप्टर होगा, जो कि फिलहाल तो ताइवान के खिलाफ ऑपरेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। साथ ही उन्होंने कहा कि इसका डिजाइन ऊंच ऊंचाई वाली क्षमताओं की ओर भी इशारा करता है, जो कि इसे हिमालय में एलएसी के लिए काफी रेलिवेंट बनाता है। अपनी मारक क्षमता से परे Z-21 टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट का लाभ भी उठाता है। कहा यह जा रहा है कि चाइना इस हेलीकॉप्टर में मैंड और अनमैंड टीमिंग सिस्टम्स को भी शामिल करेगा, जो कि अपाचे के मॉडल्स में बाद में आएगा। इससे Z-21 को टोह लेने और हमला करने के लिए जो आम ड्रोन्स हैं उन्हें नियंत्रित करने की अनुमति मिल जाएगी, जिससे कि हेलीकॉप्टर के जोखिम कम हो जाएंगे और आने वाले वर्षों में इसके तैनात की और क्षमताओं पर बारीकी से नजर रखी जाएगी, खासकर कि क्षेत्रीय सुरक्षाओं को देखते हुए। फ्रांसीसी एरोस्पेस और रक्षा फर्म Starburst Accelerator SARL ने 100 मिलियन यूरो के वित्त पोषण समर्थन के साथ स्टार्टअप के लिए इनोवेटिव हब स्थापित करने के लिए IIT Madras के साथ साझेदारी की है। इस सहयोग के माध्यम से IIT Madras भारत में विमानन, अंतरिक्ष और रक्षा इकोसिस्टम को बढ़ावा देने के लिए स्टारबर्स्ट का जो एक्सेलरेटर प्रोग्राम है उसे स्थापित करेगा। आपको बता दें कि स्टारबर्स्ट एक वैश्विक एरोस्पेस और डिफेंस एक्सेलरेटर है, जो कि स्टार्टअप्स को कॉर्पोरेट्स, इन्वेस्टमेंट और सरकार से जोड़ता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। आर्टेमोन एरोस्पेस ने दोस्तों भारत के भविष्य के लॉइटरिंग म्यूनिशंस पर काम करना शुरू किया है और आप सब जानते हैं कि भले ही पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट से लेकर नए नए हथियारों पर काम किया जाए, लेकिन लॉइटरिंग म्यूनिशन आज के समय में काफी घातक बन चुके हैं। इसीलिए इन पर काम करना बेहद जरूरी हो जाता है, क्योंकि ये भारी तबाही मचा सकते हैं। Artemon Aerospace के सीटीओ चेरित एवी ने कहा कि हमने आईडेक्स परियोजना के तहत एक विशिष्ट sonobuoy tube launch loitering munition को तैयार किया है। इससे हमने शुरुआत की है और हम अब तीन अलग-अलग श्रेणियों के डिजाइन को शामिल कर रहे हैं और ये जो श्रेणियां हैं वो पेलोड क्षमता के हिसाब से होंगी। पहला 1 से 2 किलोग्राम तक का पेलोड ले जा सकता है, दूसरा 2 से 4 किलोग्राम का पेलोड ले जा सकता है और तीसरा 7 से 8 किलोग्राम का पेलोड ले जा सकता है। और प्रत्येक श्रेणी का जो प्रपल्सन सिस्टम है और उसके द्वारा इस्तेमाल किया गया जो ईंधन है उसके आधार पर यह 20 से 150 किलोमीटर तक की अलग-अलग रेंज प्रदान करते हैं। खास करके beyond visual line of sight क्षमता हमारे लिए एक महत्वपूर्ण विचार है, इसीलिए हम इसके प्रोटोटाइप की उड़ानें कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि हमने लॉइटरिंग म्यूनिशंस हथियारों के लिए दो अलग-अलग प्रपल्सन सिस्टम्स को अपनाया है, जिसमें कि इलेक्ट्रिक डक्ट फैन और माइक्रो टर्बोजेट इंजन। इसके अलावा हम अनमैन्ड एरियल सिस्टम को भी तैयार कर रहे हैं। यही उन्होंने आगे बताया कि जब हम लॉइटरिंग म्यूनिशंस की बात करते हैं तो इसमें कई सारे फैक्टर्स आते हैं, खासकर कि स्पीड, रेंज और प्रिसीजन। और हमने जिन म्यूनिशंस को तैयार किया है वो कैनिस्टर लॉन्च्ड है, जिसे कि आसानी से पोर्टेबल किया जा सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय सेना अब रशियन हथियारों को अपग्रेड कर रही है और इन्हें भारत में ही अपग्रेड करके और ज्यादा घातक बनाया जा रहा है। ऐसे ही एक ऑटो कैनन है जिसका नाम जेनिट उस्तानोवा है, जिसे कि दोनाली ऑटो कैनन भी कहा जाता है। और भारत के पास ऐसे करीबन 470 हथियार हैं। सोवियत संघ से खरीद के बाद भारत ने, जैसे कि मैंने बताया, इसे अपग्रेड किया है। इसमें electro optical fire control system लगाया गया है ताकि ये दुश्मनों को ट्रैक कर सके, उन्हें पहचान सके और उन पर अटैक कर सके। बता दें कि इसका पूरा नाम Z U twenty three M M anti aircraft gun system है, जो कि कम ऊंचाई पर उड़ने वाले आसमानी खतरों को खत्म कर सकती है और ये गन गैस ऑपरेटेड एक्शन पर काम करती है। एक ऑटो कैनन सिस्टम का वजन करीबन शून्य दशमलव नौ पांच टन है और लंबाई करीबन 10 फीट। बता दें कि इसके गोले लंबी दूरी तक हमला कर सकते हैं। ये माइनस दस डिग्री से लेकर प्लस नब्बे डिग्री तक के कोण पर दुश्मनों पर अटैक कर सकती है और 360 डिग्री पर घूम सकती है। बता दें कि एक मिनट में करीबन 2000 गोलियां ये दागता है और 2.5 किलोमीटर तक इसकी सटीकता है। गोलियां 50 राउंड की बोल्ट के तौर पर इसमें लगाई जाती हैं। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, रशिया अब सिक्स जनरेशन के हाइपरसोनिक क्षमताओं वाले फाइटर जेट MiG-41 को लॉन्च करने वाला है। इससे रशिया की जो एयर सिक्योरिटी है वो काफी बढ़ जाएगी। हालांकि ये परियोजना क्लासिफाइड, लेकिन ये फाइटर जेट मैक 4.3 की क्रूजिंग स्पीड का वादा करता है, जिससे कि ये अपने कॉम्पिटिटर एयरक्राफ्ट जो है उनसे आगे निकल जाएगा। लेकिन MiG-41 का जो विकास है वो पल्स डिटोनेशन इंजन के सफल परीक्षण पर निर्भर करता है और कहा जा रहा है कि 2025 तक इसे लॉन्च किया जा सकता है। MiG-41 के हथियारों के बारे में भी विवरण जो है वो अभी छिपा हुआ है, लेकिन कहा जा रहा है कि इसमें आर सैंतीस मिसाइलें और एक नया मल्टीपर्पज इंटरसेप्टर मिसाइल सिस्टम होगा, जिससे कि ये कई हथियारों के साथ हाइपरसोनिक खतरों से भी निपटने में सक्षम होगा। खास बात यह है कि रशिया के MiG-41 के साथ स्टेल्थ तकनीक के मुकाबले उन्होंने स्पीड को प्राथमिकता दी है और इस तरीके की जो अप्रोच है रशिया की वो मॉडर्न मटेरियल और डिजाइन प्रिंसिपल्स को शामिल करते हुए एक हाई परफॉर्मेंस इंजन में उनकी मौजूदा विशेषज्ञता का लाभ उठाता है। और सबसे खास बात यह है कि दोस्तों इस फाइटर जेट में जो गेम चेंजिंग वाली चीज है वो ये है कि इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स यानी कि ईएमपी गन लगी होगी, यानी कि ये MiG-41 इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स गन से लैस होगा, जिससे कि इस फाइटर जेट की जो सीमा है वो काफी बढ़ेगी और ये कई निशाने लगा सकता है। ये जो ईएमपी गन है इसका विकास रशिया के वर्तमान S U fifty seven fighter jet और, और MiG-41 में लगाए जाने की बात हो रही है। हालांकि इसका उद्देश्य साफ नहीं है, लेकिन डिफेंस एक्सपर्ट्स का मानना है कि ईएमपी बंदूक का इस्तेमाल कम शक्तिशाली संस्करण वाले ड्रोन और मानव रहित हवाई वाहन यानी कि यूएवी के खिलाफ किया जाएगा।
MiG-41 परियोजना की सफलता केवल इसके इंजन के विकास पर टिकी हुई है। यदि यह हासिल कर लिया जाए तो रशिया के पास बेजोड़ गति और संभावित क्रांतिकारी हथियार के साथ एक दुर्जय हवाई हथियार उनके पास आ जाएगा। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, पाकिस्तान में अब लगातार एक के बाद एक हमले हुए जा रहे हैं और ऐसे में अब केवल टारगेट चाइना को बनाया जा रहा है। और हाल ही में एक और ऐसा हमला हुआ है जिसमें कि 5 चीनी नागरिक खत्म हो गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक हमलावरों ने विस्फोटकों से लदे वाहन से चीनी इंजीनियरों के काफिले को टक्कर मार दी और ये जो काफिला था चीनियों का वो खैबर पख्तूनख्वा प्रांत से दासों में अपने कैंप की ओर जा रहा था। कहा जा रहा है कि इसमें 5 चीनी नागरिक तो मारे गए, साथ ही पाकिस्तान का एक ड्राइवर भी इसमें मारा गया। अब दोस्तों, ये एक बहुत बड़ा खतरा चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे को हो रहा है, यानी कि सीपेक को हो रहा है और बार-बार चाइना पाकिस्तान को धमकी दे चुका है कि अगर उसके नागरिकों पर फिर ऐसा हमला हुआ तो वो फिर बड़ा कदम उठाएगा। लेकिन एक बार फिर से ऐसा ही हमला हो गया और आप समझिए कि पूरी तरीके से चाइना का सीपेक प्रोजेक्ट अधर में लटक गया है और बलूचिस्तान में तो चीनी नागरिकों को चुन चुन कर मारा जा रहा है और ऐसे में एक बहुत बड़ा ये झटका है पाकिस्तान और चीन दोनों के लिए। अब इनके कर्मों की सजा वापस इनको मिल रही है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारतीय सेना भारतीय शहरों में अपनी स्थानीय तैनाती के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों को अधिक से अधिक संख्या में शामिल कर रही है। लेकिन दोस्तों, सीमावर्ती क्षेत्रों में चार्जिंग सुविधाओं का ना होना ये एक चुनौती बनी हुई है। लेकिन शहरों के अंदर स्थानीय परिवहन के लिए अब इलेक्ट्रिक वाहनों का इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन दूर दराज के क्षेत्रों के लिए बी एस थ्री ट्रकों पर अभी भी निर्भरता बनी हुई है। हालांकि इसे भी दूर करने का प्रयास किया जा रहा है, जिसके लिए अब भारतीय सेना हाइब्रिड इलेक्ट्रिक ड्राइव सिस्टम पर इन्वेस्टमेंट कर रही है। इससे एच ई डी वाहन ड्राइविंग स्थितियों के आधार पर इलेक्ट्रिक और गैसोलीन दोनों ऊर्जाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो ट्रेडिशनल गैसोलीन पावर्ड वाले वाहन हैं उनकी तुलना में एच ई डी यानी कि हाइब्रिड इलेक्ट्रिक ड्राइव सिस्टम काफी कम उत्सर्जन की क्षमताएं प्रदान करते हैं और एच ई डी तकनीक दूर दराज के सीमावर्ती क्षेत्रों में आने वाली चुनौतियों का समाधान करने के लिए एक जबरदस्त विकल्प प्रतीत भी हो रहा है। दोस्तों, इसरो के पीएसएलवी ने शून्य शून्य डिब्रीज मिशन को पूरा किया है, यानी कि इसरो के द्वारा लॉन्च किए गए रॉकेट से अब मलबा स्पेस में नहीं बिखरेगा और इसरो के लिए ये एक मील का पत्थर भी है। इसरो की तरफ से कहा गया है कि इस मिशन को 21 मार्च को हासिल कर लिया गया था, जब PSLV orbital experimental module 3 ने पृथ्वी के वायुमंडल में पुनः प्रवेश के माध्यम से अपने अभियान को पूरा किया। अंतरिक्ष एजेंसियों ने PSLV C fifty eight oblique XOSAT mission के व्यवहारिक रूप से कक्षा में इसने शून्य मलबा छोड़ा। इसरो ने कहा कि सभी सैटेलाइट्स को उनकी वांछित कक्षाओं में स्थापित करने के प्राथमिक मिशन को पूरा करने के बाद पीएसएलवी के टर्मिनल चरण के 3 अक्ष स्थिर मंच पीओईएम थ्री में बदल गए।
चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, फिलीपींस और चीन के बीच इन दिनों काफी तनातनी देखने को मिल रही है। चाइना लगातार दक्षिण चीन सागर में फिलीपींस के समुद्री जहाजों का रास्ता रोक रहा है। ऐसे में दोस्तों, भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने चीन की दादागिरी के खिलाफ फिलीपींस का खुलकर समर्थन किया है। एस जयशंकर जी ने दक्षिण चीन सागर में चीन के साथ फिलीपींस के विवाद के बीच कहा कि अपनी राष्ट्रीय संप्रभुता को बनाए रखने में दक्षिण पूर्व एशियाई देश का भारत पूरी तरीके से समर्थन करता है। और इससे पहले भी भारत ने ऐलान किया था कि कुछ दिनों के भीतर फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइलें मिल जाएंगी और चीन की धौंस से निपटने के लिए फिलीपींस ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीद रहा है। तो फिलहाल ये अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के सामने कोई प्रश्न जवाब आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूं वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।